फिलास सीदे रुकरते हैं मुक्मत्री योगी आद इतना थिस्वक्त कुछ बोल रहे हैं लोगों को संबल देने की बजाए दिस तरीकी की अराजकता का वातरण पैदा करने का कुछित प्रियास कॉंग्रेस और विपक्सी दलों के नेताओं ने सेकिन वेप के दोरान किया था दुरभागे से जब एक साहसिक निड़े देश के संसस्थ सत्र को लेकर के किया जाता है और संसस्थ सत्र प्रारम होने के ठिक एक दिन पहले इस प्रकार की एक संसनी खेज चीजों को परोष करके समाज में एक विसाक्त वातावन पैदा करने का जो कुछित प्रियास हो रहा है राजनीती के घड़ते वे गिरते वे अस्तर को एक प्रदर्शित करता है बिपक्स पुरीतरे नकारात्मक भूमिकामे के साथ में है और उन अंतराश्टिय साजिसों का सिकार जाने अंजाने में हो रहा है जो अंतराश्टिय साजिस किसी न किसी रूप में भारत को औस्थिर करना चाते है भारत को किसी न किसी रूप में औस्त ब्यस्त करना चाते है ये कोई पहली घटना नहीं है याद करिए जो अभी कुछ वर्स पहले 2020 में प्रारंब में अमेरिका के राष्ट पती की भारत विजिट के दोरान उनके दिल्ली पहुँचने के साथ ही दिल्ली के अंदर हुआद भीषण दंगा क्या एक साजिस का हिस्सा नहीं था तमाम विपक्सी दलों के लोगों की संलब्टता उस दंगे के साथ जोड़ करके नहीं देखी गई थी करोना कालखंड के दोरान देश के कोविड प्रबंदन को डेवलुएचो और दुनिया के देश सरा रहे थे लेकिन भारत के अंदर विपक्स एक ऐसा माहोल बनाने का प्रियास कर रहा था जैसे कि सरकार इन सभी चीजों से अन्विग्य है और महामारी से लोग मर रहे हैं अंतरास्तियस्तर पर भारत की छवी को खराप करने हैं भारत को अस्थिर करने के लिए जिन मनसूबों के साथ विपक्स कारे कर रहा है या दिन तो दुरुभा के पूर्ण है अनेक ऐसे उसर आये हैं जब भी देश के अंदर कोई महत्वपूर कारिक्रम होता है उससे पहले विपक्स किसी न किसी साजीस का सिकार होकर के देश के खिलाब या दुनिया के अंदर भारत के खिलाब माहूल बनाने के लिए किसी न किसी खड़ेंतर का पार्ट बन जाता है संसत का इस सत्र अत्यंत महत्वपूर सत्र था और मुझे तो अस्षरे होता है ये परिपाटी रही है संसद सत्र में क्योंकि लगभग 19-20 वर्सों तक संसद के अंदर कारे करने के लिए का मुझे असर प्राप्त हुआ था भारत के लोकतंत्र की सबसे महत्वपून प्रहरी और सबसे महत्वपून स्थम्ब देश का संसद है एक आम नाकरी की आवाज को उस मंच के माप्यम से हम देश के सामने रखते हैं और संसद की परिपार्टी रही है कि मंत्री मंडल के गठन पुनर गठन के साथ मान्य प्रभान मंत्री के द्वारा नए मंत्रियों का परिचाह संसद से कराए जाता है आपने देखा होगा मंत्री मंडल के परिचाह के कारिक्रम में ग्रामी प्रिष्ट भूमी से जुड़ेवे अनसुची जाती जन जाती पिछडी जाती और उन तबकों से जुड़ेवे मंत्री काफी बड़े पैमाने पर बने हैं जिन्होंने देश की आजादी के बाद कभी भी नित्र तो नहीं देखा था आज जब उस तबके को नित्र तो दिया गया उन्हें आगे बढ़ने के लिए काउसर प्रधान मंत्री जी ने दिया और उन सभी मान्ने मंत्रियों के परिचे संसत सत्र प्रारम होने के साथ ही संसत के अंदर होता विपक्स कोई रास नहीं आया संसत एक मंचो होता है अपनी बात को रखने का लेकिन सोर गुल का सिकार हम संसत को बना लें ये लोक तंदर का गला घूंटे जैसा है ये लोक तंदर के साथ खिलवाड है और ये लगातार विपक्स कर रहा है आपने देखा होगा किसान अंदोलन के नाम पर किस तरीके से देश के खिलाब साजिसें रची जाती है कैसे किसान को समदाए में मत और मजहब के साथ जोड़ करके देख करके उनके माद्यम से भड़काओ और देश विरोधी किरतियों को आगे बढ़ाने की छूड़ दी जाती है विपक्स उनके साथ खड़ा होता हुआ दिखाई देता है ये नकारात्मक राजनीती से न देश का कल्यान होने वाला है और न विपक्स का ही और न जनता जनारदन का ही इस प्रकार की नकारात्मक राजनीती देश के अंदर वातावरण को विसाक्त जरूर करेगे भारत की छवी को अंतराश्ती अस्तर पर खराब भी जरूर करेगे करोना कालखंड के अंदर विपक्स की इस नकारात्मक रवये के कारण भारत की छवी पहले काफी आहत हुई लेकिन अपनी नकारात्मक तासे विपक्स आज भी बास नहीं आ रहा है तत्थेहीन जूटे आरोप लगा लगा करके देश के किस्षी नित्रत्तों को बदनाम करना भारत की छवी को अपने देश की छवी को लगातार निरंतर धुमिल करना विपक्स के एजेंडे का हिस्सा बन चुका है उनके कुछ सित मनसाएं कभी पूरी नहीं होंगी जनता जनार्दन समय आने पर उन्हें फिर से जवाब देगा वैसे ही जवाब देगा जैसे दोहजार उन्नीस के लोगसवा चुनाओ के ठिक पहले रास्तिय सुरक्सा से जुड़ेवे अहम मुद्दों पर राफेल जैसे मुद्दों को ला करके उस समय विपक्स ने देश का वाताण खराब करने का प्रियास किया था बाद में उनको मुखी खानी पड़ी थी नियायले में भी और जनता जनार्दन की अदालत में भी इस बार फिर से संसत सत्र के महत्वपूर मुद्दे पर जहां पर गाओं के लिए गरीब के लिए किसान के लिए नौसवान के लिए महनाओं के लिए समाज के विभिन्न तपकों के लिए चर्चा होती करोना महमारी को लेकर के चर्चा होती vaccination की drive को कैसे हम समयबद ढंग से आगे बढ़ा करके देश के अंदर पूरा करें इसको ले करके इस सदी की समहमारी से निपटने में सामिक्ता का क्या प्रभाव हो सकता है इन सब मुद्दों पर जहां एक सार्थक चर्चा का मंच संसद होता चर्चा का मंच न बना करके सोर्गुल और केवल और केवल आरोप प्रत्यारोप के साथी तत्यहीन और जुटे आरोप मंगड़नत आरोप लगा करके देश की छवी को भी धुमिल करने का जो कुछित प्रियास हो रहा है ये कभी मंसाएं विपक्स की पूरी नहीं होंगी इस परकार के मंगड़नत और तत्यहीन आरोपों कोई एक सिदे से खारिच किया जाना चाहिए कि देश की जंता मांग कर रही है कि पिपक्स करुना काल खंड में जो एक विसाप्त बातावन पिपक्स नहीं बनाया था देश के अंदर दुनिया के अंदर देश की छवी को खराब करने का कुछित करे किया था उसको लेकर के भी और संसत सत्र की कारवाई को निर्वाद और निर्विग्न संपन करवाने में योगदान देने की बजाए अपनी इस नकारात्मक्ता के करण जनपक्स से जुड़ेवे जनता से जुड़ेवे जुलंत मुद्दों को संसत में न उठने देना ये आम नागरी के जीवन के साथ खिलवाड है निपक्स को इस बात के लिए जनता जनार्दन से और देश से माफी मांगने चाहिए तराश्य इस तरपर साजिस है या सिर्फ निपक्स की साथ तेखे ये एक बहुत बड़ी साजिस का हिस्सा है कि भारत के संसत सत्र के ठीक पहले जिस संसत सत्र में किसानों के मुद्द को लेकर के कोविड के मुद्द को लेकर के और देश से जुड़ी भी अन्यमहत्वण मुद्दों को लेकर के सार्थक चर्चा होती तमाम ऐसे बिल्स थे जिन पर आगे चर्चा वढ़ा करके देश के हितों के लिए 130 करूर लोगों के हितों के लिए कारे होता मुक्यमंतिय योगी आद इतनात को आप सुन रहे थे देश की संसलत में जैसरे के सहंगावा मचा उस पर विपक्ष की आलुष्णा करते हुए